की class class tenth chapter second polynomial exercise 2.2 cover करेंगे हम आज इस वीडियो में। और बिल्कुल सिंपल और इजी वे से मैं आपको पूरा कंप्लीट सिलेबस कराऊंगा, तो आपको रेगुलरली कनेक्ट रहना है चैनल से। और मेरा मोटिव यही है कि आपके 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स आप गेन कर पाए। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं क्या है। Find the zeros of the following quadratic polynomials and verify the relation between the zeros and the coefficients. हमें यहां पे क्या दे रखी है, कुछ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस दे रखी हैं, उनके हमें जीरोज फाइंड आउट करने हैं। सबसे पहले तो जीरोज का मीनिंग पता होना चाहिए आपको, जीरोज होते क्या हैं। जीरोज का मतलब होते हैं फैक्टर्स। कोई भी हमारे पास पॉलिनोमियल है, जो भी उसके अंदर वेरिएबल होगा, जैसे फर्स्ट के अंदर हमें एक्स वेरिएबल दे रखा है, तो एक्स की कौन कौन सी ऐसी वैल्यू होंगी जो इस पॉलिनोमियल को सेटिस्फाई करेंगी, उनको हम जीरोज बोलेंगे, फैक्टर बोलेंगे। हिंदी में उनको हम गुणनखंड भी बोलते हैं। ठीक है, बाद में हमें क्या करना है, उन जीरोज का और कोफिशिएंट्स का रिलेशन वेरीफाई करके दिखाना है। वो भी किस तरीके से करेंगे देखते हैं। सबसे पहले देखो, हमारे पास कोई भी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है a x square plus b x plus c, इस फॉर्म में गिवन होती है हमारी कोई भी एक quadratic equation, a x square plus b x plus c. ठीक है, ये हमारा कोफिशिएंट होता है किसका, एक्स स्क्वायर का। एक्स का कोफिशिएंट होता है हमारा बी, और जो ये सी होता है ये हमारी कांस्टेंट टर्म होती है। अब इनके अंदर क्या होती है, दो टर्म आती है। एक तो आती है हमारी सम ऑफ रूट्स, क्या होती है, सम ऑफ रूट्स भी कह सकते हैं, सम ऑफ जीरोज भी कह सकते हैं। वो किसके इक्वल होता है, माइनस का बी बाय ए, मतलब जो ये बी कोफिशिएंट होगा वो अपॉन में ए कोफिशिएंट। उसके बाद होता है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज या product of root, product of zeros भी कह सकते हैं इनको। ठीक है, मैंने दोनों लिख दिए हैं, आपको क्लियर रहेगा। वो किसके इक्वल होता है, सी बाय ए के। इस चीज को हमें लास्ट में वेरीफाई करना है। तो सबसे पहले तो हम जीरोज फाइंड आउट करना सीखेंगे। देखते हैं फर्स्ट पार्ट में हमें क्या दे रखा है, x square minus two x minus eight. इसके फैक्टर करेंगे, क्लास नाइन्थ में सीखा था। अब कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है वो किस फॉर्म में होती है, जो बीच की टर्म होती है ना, मिडल टर्म, वो होती है हमारी सम ऑफ रूट्स, और जो लास्ट वाली टर्म होती है वो होती है हमारी प्रोडक्ट। तो यहां पे सम कितना आना चाहिए, ध्यान से देखो, माइनस टू आना चाहिए, और प्रोडक्ट जो है हमारी वो कितनी आनी चाहिए, वो एट आनी चाहिए। तो हमें ऐसे फैक्टर निकालने हैं कि मल्टीप्लाई करें तो हमारा क्या है, माइनस एट आए, और एड सब्ट्रैक्ट करें तो माइनस टू आए। तो कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं, फोर मल्टीप्लाई टू, माइनस का फोर ले लेंगे, प्लस का टू ले लेंगे। क्यों लिया हमने ऐसा, क्योंकि हमें मिडल टर्म नेगेटिव चाहिए, तो बड़ी टर्म को हम नेगेटिव लेके चलेंगे। तो हमारे फैक्टर आ गए, यहाँ पे ध्यान से देखो, x square minus four x और यहाँ पे प्लस का टू एक्स और माइनस एट।
अब यहाँ पे फर्स्ट टू टर्म से क्या कॉमन नजर आ रहा है, एक्स कॉमन, तो अंदर क्या बच गया, एक्स माइनस फोर। यहाँ पे क्या कॉमन लेंगे हम, दोनों टर्म में से टू के मल्टीपल हैं तो प्लस का टू कॉमन ले लेंगे, अंदर क्या आ गया, एक्स माइनस फोर। तो यहाँ पे फैक्टर क्या आ गए, एक तो एक्स प्लस टू आ गया मेरा और एक एक्स माइनस फोर आ गया। अब कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फैक्टर निकालते हैं तो उसको हम इक्वेट किससे करते हैं, जीरो से इक्वेट करते हैं। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, x plus two equal to zero और x minus four equal to zero. तो x की वैल्यू क्या आ गई, एक तो माइनस टू आ गई, यहां से x की वैल्यू क्या आ गई, फोर। तो हमारी टू जीरोज आ गई, वो कौन कौन सी आई है, एक तो माइनस टू और एक फोर आ गई। अब इन जीरोज को क्या करते हैं हम, अल्फा और बीटा एज्यूम कर लेते हैं। यहाँ पे एक रूट हो गया हमारा माइनस टू और एक दूसरा बीटा इक्वल टू क्या हो गया, फोर। ये आ गए मेरे पास टू जीरोज। अब हमें वेरीफाई करना है इनका रिलेशन कोफिशिएंट्स के साथ, तो वो क्या होता है हमारा sum of zeros, sum of zeros वो क्या होगा, alpha plus beta is equal to किसके होना चाहिए, माइनस का बी बाय ए। ये वेरीफाई करके दिखाना है हमें। अब ये बी और ए की वैल्यू कहां से आएगी, मैंने अभी भी बताया था a x square plus b x plus c से अपनी गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन को कंपेयर कर लो। तो हमारे पास देखो यहां पे क्या गिवन है, एक्स स्क्वायर माइनस का two x minus eight given है। इसको किससे कंपेयर करेंगे, a x square plus b x plus c से। तो ए की वैल्यू यहां पे क्या हो जाएगी, वन, बी की वैल्यू क्या होगी, माइनस टू और सी की वैल्यू क्या होगी, माइनस एट। क्लियर हो गई, कंपेयर करनी सीख गए आप। अब देखते हैं अल्फा प्लस बीटा, अल्फा की वैल्यू क्या थी, माइनस टू थी और बीटा की वैल्यू क्या है, plus four equal to minus b by a, b की वैल्यू क्या है, माइनस टू, तो minus of minus two divided by a की वैल्यू क्या है, वन। अब यहाँ पे फोर में से टू गया तो हमारे पास क्या बचा, two equal to minus minus plus हो जाएगा, ये भी टू हो गया वेरीफाई, बिल्कुल सिंपल था, ठीक है। कर दिया आपने कोफिशिएंट्स को जीरोज के साथ वेरीफाई, रिलेशन वेरीफाई हो चुका। अब हमें क्या करना है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज को भी वेरीफाई करना है। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज कि जो हमारे फैक्टर्स हैं अगर उनकी हम प्रोडक्ट लेते हैं तो अल्फा इंटू बीटा किसके इक्वल होना चाहिए, सी बाय ए के। तो अल्फा की वैल्यू क्या थी, minus two multiply four equal to c की वैल्यू देखो क्या है, माइनस का एट डिवाइडेड बाय ए की वैल्यू क्या है, वन। अब फोर की माइनस टू से multiply minus eight equal to minus eight आ गया या नहीं आ गया, तो यहां पे क्या हो गया, हमारा कोफिशिएंट से का रिलेशन जीरोज के साथ वेरीफाई हो गया। सिंपल क्वेश्चन था, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं इसका सेकंड पार्ट क्या है। सेकंड पार्ट में हमें क्या दे रखी है यहां पे equation four s square minus four s और प्लस में वन। अब इसके हमें फैक्टर करने हैं। अब इसके फैक्टर करने से पहले ध्यान से सुनो बच्चों क्या है, जो हमारी एस स्क्वायर वाली टर्म है अगर इसका कोफिशिएंट वन नहीं है तो हमें क्या करना होता है, इस फोर को कांस्टेंट के साथ मल्टीप्लाई करना होता है। तो यहां पे एक रफ इक्वेशन बना लेंगे। अब फोर की इधर मल्टीप्लाई हो जाएगी तो यहां पे क्या रहेगा, एस स्क्वायर माइनस का फोर एस और यहां पे फोर की वन से मल्टीप्लाई होके क्या हो गया, फोर।
तो ये इक्वेशन हमारी किसमें कन्वर्ट हो गई, इस इक्वेशन में। अब इसके फैक्टर आप इजीली निकाल सकते हो। ये क्या होता है हमारा माइनस फोर क्या आना चाहिए, sum, sum equal to minus four होना चाहिए और प्रोडक्ट किसके इक्वल होनी चाहिए, प्लस के फोर के। तो ऐसे फैक्टर कौन कौन से होंगे हमारे कि माइनस फोर हमारा सम आए और प्रोडक्ट हमारी क्या आ जाए, प्लस का फोर आ जाए। तो क्या फैक्टर होंगे यहां पे देखो ध्यान से, फोर एस स्क्वायर माइनस का टू एस और माइनस का टू एस प्लस वन, क्योंकि माइनस टू माइनस टू की मल्टीप्लाई करेंगे प्लस का फोर आएगा प्रोडक्ट होके, और माइनस टू में माइनस टू ऐड करेंगे तो माइनस का फोर आएगा। हो गए फैक्टर। पहली टू टर्म से क्या कॉमन आ रहा है, टू एस, अंदर क्या बच गया यहां पे ध्यान से देखो टू एस, और यहां से टू एस बाहर जा चुका तो माइनस वन। इन दोनों में से क्या कॉमन ले, कुछ भी कॉमन नजर नहीं आ रहा है। यहां पे साइन किसका है, माइनस का, तो यहां माइनस लेंगे, माइनस वन, यहां से माइनस वन बाहर आ गया तो ये टू एस हो गया, ये प्लस का साइन था यहाँ पे, माइनस बाहर जा चुका तो ये माइनस का हो जाएगा माइनस वन। तो हमारे पास फैक्टर क्या आ गया, टू एस माइनस वन, और दूसरा फैक्टर भी क्या आ गया, टू एस माइनस वन। इनको इक्वेट किसके साथ करेंगे, जीरो के साथ। तो two s minus one equal to zero, और यहां पे भी क्या हो जाएगा, two s minus one equal to zero. S की वैल्यू निकाल लो, तो टू एस इक्वल टू क्या हो गया, माइनस वन को राइट साइड लेके गए, वन हो गया। एस इक्वल टू क्या हो गया, वन बाई टू। यहां पे आ जाओ, टू एस इक्वल टू वन और एस इक्वल टू क्या आ गया, वन बाई टू। अब दोनों जो जीरोज आई है हमारी उनको क्या मान लेंगे, alpha equal to one by two और beta equal to one by two. ये हमारी क्या हो गई, जीरोज हो गई। ये तो आ गई, क्लियर है। अब हमें क्या करना है, इनका रिलेशन वेरीफाई करना है कोफिशिएंट्स के साथ। तो हमारे पास जो स्टैंडर्ड इक्वेशन थी वो क्या है, four s square minus four s plus one. इसको कंपेयर करेंगे किससे, हम पिछले क्वेश्चन में क्या किया था, a x square plus b x plus c से कंपेयर किया था। अब यहां पे वेरिएबल क्या है, एस है, तो इसको किससे करेंगे, a s square plus b s plus c से कंपेयर। बच्चों ए का कोफिशिएंट क्या हो गया यहाँ पे फोर, बी का कोफिशिएंट क्या हो गया माइनस फोर, और सी का क्या हो गया वन। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे सम ऑफ रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स देखना है। तो सम ऑफ जीरोज या फिर रूट्स क्या होंगे, alpha plus beta is equal to किसके होना चाहिए, माइनस का बी बाय ए। देखते हैं वेरीफाई करके, अल्फा की वैल्यू क्या है वन बाई टू, बीटा की वैल्यू भी क्या है one by two equal to minus sign, b की वैल्यू देखो क्या है माइनस का फोर, तो यहां पे माइनस फोर पुट करेंगे। ए की वैल्यू क्या है फोर है, कर दी पुट। वन बाई टू और वन बाई टू को ऐड करेंगे, हाफ और हाफ कितना होता है one equal to minus minus plus का फोर बाई फोर, फोर से फोर कैंसिल, तो किसके आ गया वन के। हो गया verify sum of zeros. Relation हमारा किसका, जीरोज का कोफिशिएंट्स के साथ वेरीफाई हो गया। अब हमें नेक्स्ट क्या देखना है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, तो वो देख लेते हैं हम। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, किसके इक्वल होगा हमारा, alpha into beta equal to c by a होना चाहिए। तो यहाँ पे अल्फा की वैल्यू क्या है वन बाई टू, मल्टीप्लाई बीटा की वैल्यू भी one by two equal to c की वैल्यू देखो बच्चों क्या है वन है, तो वन बाई ए की वैल्यू क्या है फोर। तो यहाँ पे वन बाई टू और वन बाई टू की मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या आ गया one by four equal to one by four हो गया। तो ये भी हमारा क्या हो गया यहाँ पे वेरीफाई। समझ में आ गया सेकंड पार्ट भी। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं अपने थर्ड पार्ट के ऊपर। थर्ड पार्ट में हमें क्या दे रखा है six x square minus three minus seven x. तो पहले क्या करेंगे यहां पे ध्यान से देखो क्वेश्चन में क्या कहा है, x की टर्म को बाद में दे दिया उसने, बीच में लेके आएंगे हम पहले, क्योंकि एक डिक्रीजिंग ऑर्डर में पावर होनी चाहिए तब हम फैक्टर करेंगे, बहुत इजी रहेगा। तो यहां पे हमारे पास क्या है सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का seven x minus three equal to zero. Quadratic equation को इक्वेट टू जीरो करते हैं। अब यहां पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या मिल गया आपको, सिक्स मिल गया, वन नहीं है तो हम सिक्स की मल्टीप्लाई किससे करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई होगी, और एक रफ इक्वेशन हम यहां पे तैयार कर लेंगे। क्या हो जाएगी x square minus seven x minus six three जा क्या हो जाएगा एटीन। अब इसके फैक्टर कर लो, सम कितना आना चाहिए हमारा माइनस सेवन आना चाहिए और प्रोडक्ट आनी चाहिए माइनस का एटीन, तो नाइन टू जा एटीन होता है हमारा, तो नाइन मल्टीप्लाई टू। अब बात आती है कौन से को पॉजिटिव लेंगे कौन से को नेगेटिव। मिडल टर्म क्या है नेगेटिव, तो बड़ी टर्म को नेगेटिव ले लो, छोटी को ले लेंगे पॉजिटिव। तो माइनस नाइन और टू हो गए। अब देखो माइनस नाइन और टू की मल्टीप्लाई करूंगा माइनस एटीन आएगा, माइनस नाइन में टू ऐड करूंगा तो माइनस का सेवन आएगा। हो गई बात क्लियर। तो यहां पे देखते हैं हमारे पास क्या आ गए factor, six x square minus का nine x plus two x minus three equal to zero. Clear. First two term से कॉमन क्या आ रहा है हमारा, थ्री एक्स कॉमन आ रहा है। यहां पे क्या बच गया टू एक्स माइनस, यहां से थ्री एक्स कॉमन गया तो यहां पे थ्री बच गया। अब इन टू टर्म से कोई भी कॉमन नजर नहीं आ रहा है तो यहां पे एक साइन किसका है प्लस का, तो प्लस का वन कॉमन ले लेंगे। यहां पे क्या आएगा टू एक्स माइनस थ्री। अब यहां पे हमारे फैक्टर क्या आ गए, एक तो थ्री एक्स प्लस वन आ गया और दूसरा फैक्टर क्या आ गया टू एक्स माइनस थ्री आ गया, इक्वेट टू जीरो। यहाँ पे रूट निकाल लेते हैं हम, three x plus one equal to zero और two x minus three equal to zero. तो यहाँ पे थ्री एक्स इक्वल टू किसके हो गया, वन को राइट साइड लेके जाएंगे तो क्या हो गया माइनस वन, और x की वैल्यू क्या आ गई माइनस का वन बाय थ्री। ठीक है, अब यहां पे देखते हैं two x equal to minus three को राइट साइड लेके गए प्लस का थ्री हो गया और x इक्वल टू क्या हो गया थ्री बाय टू हो गया। दो रूट्स आ गए हमारे पास, दो जीरो आ चुकी। अब हमें इनको क्या करना है, अल्फा और बीटा एज्यूम कर लेना है। अल्फा इक्वल टू क्या आ गया माइनस का one by three, beta equal to आ गया मेरा थ्री बाय टू। ये हो गए हमारे two zeros of given polynomial.
अब इनका कोफिशिएंट्स के साथ रिलेशन वेरीफाई करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हमारे पास गिवन इक्वेशन क्या है, six x square minus seven x minus three equal to zero. Compare किससे करेंगे, स्टैंडर्ड फॉर्म से, a x square plus b x plus c equal to zero से हम इसको कंपेयर करेंगे। अब ए की वैल्यू देखो यहां पे क्या है, ए इक्वल टू सिक्स है, बी की वैल्यू क्या है, माइनस का सेवन है, और सी की वैल्यू क्या है, माइनस का थ्री है। कंपेयर करके ए बी सी की कोफिशिएंट्स की वैल्यू आ चुकी है आपके पास। अब वेरीफाई कैसे करना है, यहाँ पे सबसे पहले हम वेरीफाई करेंगे sum of zeros. Sum of zeros किसके इक्वल होता है, माइनस का बी बाय ए के इक्वल आना चाहिए हमारा। सम ऑफ जीरोज का मतलब क्या है, ये हमारे जीरोज आई थी अल्फा और बीटा, तो means alpha plus beta is equal to किसके होना चाहिए, माइनस का बी बाय ए के। वैल्यू पुट करके देखते हैं यहाँ पे अल्फा की वैल्यू क्या है, माइनस का वन बाय थ्री, बीटा की वैल्यू क्या है three by two equal to minus b की वैल्यू क्या है, माइनस का सेवन, तो minus of minus seven put होगा। ए की वैल्यू क्या है सिक्स, ठीक है। एलसीएम कितना आ गया, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, टू की माइनस वन से multiply minus two plus two three जा सिक्स, थ्री थ्री जा nine equal to minus minus क्या हो गया, प्लस का सेवन बाई सिक्स, और नाइन में से टू गया तो बच्चों seven by six equal to seven by six. ये हो गया हमारा वेरीफाई कोफिशिएंट, क्लियर हो गया। अब सेकंड क्या चेक करते हैं हम, product of zeros. Product of zeros वो किसके इक्वल होगा हमारा, सी बाय ए के इक्वल होता है या नहीं होता है, ठीक है। अब यहां पे प्रोडक्ट ऑफ जीरोज से मतलब क्या है, alpha into beta equal to क्या होना चाहिए, सी बाय ए के इक्वल आना चाहिए। तो अल्फा की वैल्यू क्या है, माइनस का one by three multiply three by two equal to c की वैल्यू देखो बच्चों क्या है, माइनस का थ्री है तो माइनस थ्री पुट कर लिया। ए की वैल्यू क्या थी हमारी कोफिशिएंट की, सिक्स थी, थ्री से थ्री कैंसिल, तो लेफ्ट हैंड साइड क्या आ गई, माइनस का one by two equal to three one जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स इक्वल टू किसके आगे, माइनस के वन बाई टू के। तो ये भी समझ में आ गया, क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट क्या है। फोर्थ पार्ट में हमें दे रखा है यहां पे फोर you square plus में eight u equal to zero assume करेंगे इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन को। अब यहां पे फैक्टराइज करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है आपको, क्योंकि बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन दे रखा है। ऊपर दोनों टर्म में से क्या कॉमन आ रहा है, फोर you common आ रहा है, तो यहां पे क्या आ गया, you plus में क्या ये पे क्या आ जाएगा मेरा टू इक्वल टू जीरो। देखो कैसे आया, यहाँ पे फोर you square था, फोर you common ले लिया, यहाँ पे यू बच गया प्लस में, यहाँ पे एट को क्या लिख सकता हूं, फोर मल्टीप्लाई टू, फोर बाहर चला गया तो अकेला क्या बच गया टू। तो यहाँ पे फोर you equal to क्या हो गया जीरो, और u plus two equal to क्या हो गया जीरो। तो u की वैल्यू निकाल लो, u equal to क्या हो गया जीरो बाई फोर करेंगे जीरो हो गया, और यहां से u की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस टू। मीन्स एक रूट आ गया हमारा जीरो और बीटा इक्वल टू क्या आ गया माइनस का टू। ये हो गए हमारे टू रूट्स।
ठीक है, अब हमें क्या करना है, सबसे पहले कंपेयर करना है अपनी गिवन इक्वेशन को। Four u square plus eight u equal to zero, इसको किससे कंपेयर करेंगे, a u square plus b u plus c से, क्योंकि यहां पे u variable है तो u लेके चलेंगे साथ में। A की वैल्यू क्या हो गई हमारी फोर, b की वैल्यू क्या हो गई एट और c की वैल्यू क्या हो गई, यहां पे कांस्टेंट टर्म नहीं है क्वाड्रेटिक इक्वेशन में तो क्या मानेंगे इसको, जीरो लेके चलेंगे। क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट देखते हैं हम यहां पे पहले क्या करेंगे, हम सम ऑफ रूट्स देखेंगे। तो हमारा सम ऑफ रूट्स क्या होगा या फिर sum of zeros, sum of zeros किसके इक्वल आएगा हमारा यहाँ पे, alpha plus beta equal to minus का बी बाय ए के इक्वल होना चाहिए। तो यहाँ पे अल्फा की वैल्यू क्या है हमारी जीरो और बीटा की वैल्यू क्या है minus two equal to minus b by a, b की वैल्यू क्या है एट अपॉन में ए की वैल्यू फोर। तो यहाँ पे देखो माइनस टू इक्वल टू किसके आ गया, माइनस टू के, तो हो गया वेरीफाई। अब हमें क्या देखना है, product of zeros, product of zeros वो किसके इक्वल होगा बच्चों, alpha into beta equal to c by a, यही होना चाहिए। ठीक है, तो यहां पे अल्फा की वैल्यू देख लो हमारी क्या है, इस तरफ कर लेते हैं जीरो मल्टीप्लाई बीटा की value minus two equal to c की वैल्यू जीरो बाय ए की वैल्यू क्या है फोर, माइनस टू की जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा जीरो, और जीरो बाय फोर करेंगे तो क्या आ गया जीरो, ये भी वेरीफाई हो गया। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोज भी वेरीफाई हो गया और सम ऑफ जीरोज भी वेरीफाई हो गया। बस यही करना था हमें। नेक्स्ट देखते हैं इसका फिफ्थ पार्ट क्या है। फिफ्थ पार्ट भी बिल्कुल इजी दे रखा है यहाँ पे, t square minus fifteen equal to zero. पहले हम क्या करेंगे, t के रूट्स निकालेंगे, मतलब t के कोफिशिएंट्स निकाल, वो जीरोज निकालेंगे। वो कैसे, t स्क्वायर माइनस फिफ्टीन को राइट साइड लेके गए फिफ्टीन हो गया, और t is equal to क्या हो जाएगा हमारा, स्क्वायर है इस तरफ जाएगा तो अंडर रूट फिफ्टीन। अब किसी का रूट निकालते हैं तो क्या वैल्यू पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों वैल्यू पॉसिबल होती हैं। अब आपको बता दिया जाता है कि दोनों वैल्यू पॉसिबल है, बट आपको लॉजिक नहीं पता होता कि क्यों पॉसिबल होती है। रीजन सुन लो, देखो ध्यान से बच्चों, अगर मान लो x square equal to four दे रखा है तो x is equal to क्या हो जाएगा हमारा अंडर रूट फोर, और यहाँ पे फोर का अंडर रूट करेंगे तो x की वैल्यू दोनों पॉसिबल होंगी, पॉजिटिव नेगेटिव टू। क्यों होती हैं ध्यान से देखो, अगर मैं इसका रिवर्स करने लग, लग जाऊं, एक वैल्यू हो गई x इक्वल टू टू, एक वैल्यू हो गई x equal to minus two, square करने लग जाऊं, इसका स्क्वायर करता हूं तब भी मेरे पास फोर आंसर आएगा, इसका स्क्वायर करता हूं तब भी फोर आंसर आएगा। तो यहां पे क्या आ गया, स्क्वायर करने के बाद एक्स स्क्वायर की वैल्यू फोर आई ना, तो मतलब दोनों पॉसिबल वैल्यूज से हमारा सेम रिजल्ट आता है, तो इसलिए दोनों रिजल्ट हमारे पॉसिबल होते हैं, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी। क्लियर हो गई बात। अब यहां पे t is equal to क्या आ गया, plus minus under root fifteen, इसको कंपेयर करेंगे किससे, t square minus fifteen equal to zero को A t square plus b t plus c equal to zero से। टी स्क्वायर वाली टर्म को कोफिशिएंट को कंपेयर करेंगे तो ए की वैल्यू क्या हो गई वन, टी वाली कोई टर्म नहीं है तो बी की वैल्यू हो गई जीरो और सी की वैल्यू क्या हो गई माइनस का फिफ्टीन। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे सम ऑफ जीरोस देख लेते हैं। सम ऑफ जीरोज किसके इक्वल होना चाहिए, माइनस का बी बाय ए के। Sum of zeros alpha plus beta, alpha beta दोनों रूट क्या है, एक पॉजिटिव रूट फिफ्टीन है, एक माइनस का रूट फिफ्टीन है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, root fifteen minus root fifteen is equal to minus b की वैल्यू क्या है हमारी जीरो अपॉन में वन, तो ये किसके इक्वल आ गया, जीरो इक्वल टू जीरो आ गया। क्लियर हो गया। फिर हमें क्या देखना है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। प्रोडक्ट देख लेते हैं किसके इक्वल होगा, alpha into beta equal to c by a. तो अल्फा की वैल्यू क्या है अंडर रूट फिफ्टीन और बीटा की वैल्यू क्या है माइनस का अंडर रूट फिफ्टीन। सी की वैल्यू देखो बच्चों क्या है माइनस का फिफ्टीन बाय वन। अब रूट फिफ्टीन रूट फिफ्टीन की मल्टीप्लाई करेंगे तो किसके इक्वल हो गया, minus fifteen equal to minus fifteen के। आ गया क्लियर? पता है ना रूट फाइव और रूट फाइव की रूट फिफ्टीन रूट फिफ्टीन की मल्टीप्लाई किसके इक्वल होगी, क्योंकि रूट का मतलब क्या होता है power one by two, power add हो जाएगी वन बाई टू और वन बाई टू क्या हो गया वन, तो माइनस फिफ्टीन की पावर वन कितना आ गया minus fifteen equal to minus fifteen. Clear हो गया फिफ्थ पार्ट भी। नेक्स्ट देखते हैं इसका सिक्स्थ पार्ट क्या है, लास्ट पार्ट, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। क्या है, three x square minus x minus four. पहले क्या करेंगे हम, थ्री की मल्टीप्लाई फोर से होगी, रफ इक्वेशन क्या बनेगी, x square minus x minus four three जा ट्वेल्व। तो ऐसे फैक्टर देखने हैं हमें, प्रोडक्ट करें तो माइनस ट्वेल्व आए और एड सब्ट्रैक्ट करें तो माइनस वन आए। बिल्कुल इजी है, हमारे फैक्टर फोर मल्टीप्लाई थ्री ही है। यहाँ पे बीच में मिडल टर्म नेगेटिव है तो बड़ी टर्म को नेगेटिव ले लेंगे हम, बस फैक्टर आ गई। थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का four x plus three x minus four. पहले टू टर्म से क्या कॉमन आ रहा है हमारा, एक्स कॉमन आ रहा है, अंदर क्या हो गया थ्री एक्स माइनस फोर। इन दो टर्म से कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है तो हम प्लस वन कॉमन लेंगे। यहाँ पे क्या आ गया थ्री एक्स माइनस फोर, तो एक फैक्टर आ गया मेरे पास थ्री एक्स माइनस फोर और दूसरा फैक्टर आ गया x plus one equal to zero. अब इक्वेट करते हैं इनको जीरो से, three x minus four equal to zero और x plus one equal to zero. ठीक है, x की वैल्यू निकाल लेंगे। यहां पे क्या आएगा three x equal to minus four को राइट साइड लेके गए four, x is equal to क्या हो जाएगा फोर बाय थ्री। यहां पे x इक्वल टू क्या आ जाएगा माइनस वन। अब दोनों रूट्स को क्या मानेंगे, एक अल्फा हो जाएगा फोर बाय थ्री, एक बीटा हो जाएगा हमारा माइनस वन। ये हो गए हमारे रूट्स।
अब फिर हमें क्या निकालना है, सम ऑफ रूट्स निकालना है और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, इनको वेरीफाई करना है। तो सबसे पहले देखो हमारी जो इक्वेशन है three x square minus x minus four, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर कर लो a x square plus b x plus c से। ए की वैल्यू क्या हो गई बच्चों थ्री, बी की वैल्यू क्या हो गई माइनस वन और सी की वैल्यू क्या हो गई यहाँ पे माइनस फोर। आ गया ना कंपैरिजन करना। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, सम ऑफ जीरोस देखेंगे। सम ऑफ जीरोज किसके इक्वल आना चाहिए, माइनस का बी बाय ए के। सम ऑफ जीरोज में क्या आएगा यहाँ पे alpha plus beta equal to minus b by a होना चाहिए। तो अल्फा की वैल्यू क्या थी four by three minus one equal to minus of b की वैल्यू क्या है माइनस वन अपॉन में ए की वैल्यू क्या है थ्री। ठीक है, इसके अपॉन में वन मान लेंगे, एलसीएम कितना आ गया थ्री, तो four minus three is equal to क्या आ गया one by three equal to, यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो गया तो ये भी क्या आ गया one by three equal to one by three. तो सम ऑफ जीरोस तो हमारा हो गया वेरीफाई। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे प्रोडक्ट ऑफ जीरोस देखना है। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज वो किसके इक्वल होगा हमारा सी बाय ए के इक्वल। ठीक है, अब यहां पे product of zeros alpha into beta equal to c by a होना चाहिए। तो यहां पे अल्फा की वैल्यू क्या है four by three multiply minus one, c की वैल्यू देखो बच्चों क्या है माइनस का फोर अपॉन में ए की वैल्यू क्या है थ्री, माइनस वन की फोर बाई थ्री से मल्टीप्लाई माइनस का फोर बाई थ्री इक्वल to क्या आ गया माइनस का फोर बाई थ्री। ये भी हो गया यहाँ पे जीरोज और कोफिशिएंट्स के बीच में relation verify. I hope question number one के अंदर कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। कोई भी डाउट अगर लगता है तो कमेंट जरूर कर देना, मैं साथ के साथ रिप्लाई करूंगा थोड़ी सी देर के बाद। ठीक है, अदरवाइज आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे भी कमेंट कर सकते हो स्क्रीनशॉट लेके। व्हाट्सएप नंबर मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ triple nine two three four five three five seven. जो वीडियो में डाउट होंगे वही मैं रिप्लाई कर पाऊंगा, इतना ही टाइम मिलता है। तो बेफालतू के क्वेश्चन जो है एक्स्ट्रा क्वेश्चन वो प्लीज ना भेजें, क्योंकि बहुत सारे बच्चे भेज देते हैं तो इतना टाइम तो होता नहीं कि मैं उनके रिप्लाई कर पाऊं। तो वीडियो का डाउट होगा, छोटा मोटा डाउट होता है, मैं क्लियर करने की कोशिश करता हूं ताकि बच्चे कंफ्यूज ना रहें। ठीक है, मैं आपका फुल सपोर्ट कर रहा हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है अपने क्लासमेट्स को भी। लाइव वीडियो चला करेगी, लाइव क्लास लिया करेंगे और आपके डाउट भी सोल्व आउट किया करूंगा। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Find a quadratic equation each with the given number as the sum and product of zeros respectively. अब यहां पे क्वेश्चन के अंदर क्या दे रखा है मुझे, सम ऑफ जीरोज और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज पहले ही मेंशन कर दिए, मतलब किसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन की जीरोज उसने मेंशन कर रखी हैं, इससे हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनानी है। तो कैसे बनाएंगे, बिल्कुल इजी तरीका बताऊंगा, चुटकियों में सोल्व आउट करोगे क्वेश्चन को। देखो यहां पे सम ऑफ जीरोज, पहले क्वेश्चन पे हम लिख के दिखाएंगे। यहां पे सम ऑफ जीरोज क्या दे रखा है हमें, वन बाय फोर दे रखा है, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज क्या दे रखा है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज वो हमें माइनस वन दे रखा है। अब अगर हमारे पास सम ऑफ जीरोज और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज अगर हो तो हमें कोई भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है वो किस फॉर्म में लिखनी होती है, ध्यान से देख लो। X square minus sum of zeros, sum of zeros into x, फिर प्लस में product of zeros, product of zeros. कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो हमारी इसी फॉर्म में लिखी जाती है। क्या कहा मैंने, x square minus sum of zeros into x plus में प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। अब यहां पे वैल्यू पुट करनी है बस, तो आपको और कुछ नहीं करना है। X square minus sum of zeros क्या दे रखी है हमें, वन बाय फोर, तो one by four x plus में प्रोडक्ट ऑफ जीरोज क्या दे रखा है, माइनस वन, तो यहां पे माइनस वन पुट कर लेंगे। ठीक है, तो क्या बन गया हमारे पास, x square minus x by four minus one, और ये इक्वल टू किसके होती है हमारी, जीरो के इक्वल। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे क्योंकि यहाँ पे फ्रैक्शनल वैल्यू है तो एलसीएम कितना आ गया फोर, फोर की एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई फोर एक्स स्क्वायर, फोर से फोर कैंसिल, यहाँ पे माइनस एक्स, फोर को वन से डिवाइड करेंगे फोर आ गया, फोर की वन से multiply minus four equal to zero. अब फोर की जीरो से मल्टीप्लाई होगी तो इक्वेशन क्या आ गई, four x square minus x minus four equal to zero. This is the required quadratic polynomial. था ना बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, समझ में आ गया। अब कई टीचर क्या करते हैं, इसको कंपेयर करके बताते हैं ऐसे, one by four sum of zeros दे रखा है, किसके इक्वल होता है, माइनस का बी बाई ए। यहाँ पे कंपेयर करेंगे तो बी की वैल्यू माइनस ए वन आ गई, ए की वैल्यू फोर आ गई। ठीक है भाई, दूसरा क्या करते हैं फिर प्रोडक्ट ऑफ जीरोस दे रखा है minus one is equal to c by a, a की वैल्यू फोर पुट करेंगे इसके अपॉन में, तो इसको माइनस वन बनाने के लिए ऊपर फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सी की वैल्यू क्या हो गई, माइनस फोर। अब इनको हम क्या करते हैं, a x square plus b x plus c में पुट कर देते हैं। ये मेथड आपको बताया जाता है, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा this method is the best method. ठीक है, क्योंकि इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर आपने फोर से मल्टीप्लाई क्यों किया है, मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा है। तो आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, आप यहां पे फोकस कीजिए। ठीक है, जो बेस्ट इजी सॉल्यूशन होंगे ना वो Nexa Classes पे बताए जाएंगे। ऐसे मेथड आपको नहीं बताऊंगा जिससे आप कंफ्यूज रहें, आप टेंशन में रहें, सारी रात नींद ना आए, सर कैसे करूं कैसे करूं, सर ने कैसे बताया था, कैसे कंपेयर किया था। घबराने की जरूरत नहीं है, मैं आपके साथ हूं। ठीक है, पूरा साल फुल मस्ती से इंजॉय से पढ़ेंगे, बेफिक्र होके। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, आगे ट्वेल्थ तक का भी सिलेबस आपको करवाऊंगा मैं, चिंता मत करो बस। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं इसका सेकंड पार्ट क्या दे रखा है। सेकंड पार्ट में हमें क्या दे रखा है, यहाँ पे सम ऑफ जीरोस देख लो क्या दे रखे हैं। सम ऑफ जीरोज हमारे पास है अंडर रूट टू दे रखा है, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज क्या दे रखा है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज equal to one by three. रटना कुछ भी नहीं है। हमारी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल किस फॉर्म में होती है, x square minus sum of zeros, sum of zeros into x और प्लस में प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। हर एक क्वेश्चन में लिखेंगे भाई जिससे हमें अच्छे से समझ में आ जाए। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज एग्जाम में गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, इक्वल टू जीरो। तो यहां पे देखो x square minus sum of zeros कितना दे रखा है, under root two x plus में product of zeros one by three equal to zero. इसके अपॉन में वन मानेंगे, इसके अपॉन में वन, एलसीएम आ गया थ्री, थ्री की एक्स स्क्वायर से multiply three x square minus का three under root two x और यहाँ पे थ्री से थ्री कैंसिल आउट, तो यहाँ पे वन इक्वल टू जीरो और थ्री की जीरो से मल्टीप्लाई तो ये हो गया स्वाहा जीरो। तो हमारे पास क्या आ गया, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का three root two x plus में वन इक्वल टू जीरो। बन गई हमारी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। बन गया ना हलवा क्वेश्चन, बिल्कुल इजी। स्माइल करते रहो, पढ़ाई करते रहो मजे से, चिंता ना करो बस। नेक्स्ट देखते हैं इसका थर्ड पार्ट क्या दे रखा है। अब यहां पे सम ऑफ जीरोस देख लो बच्चों क्या है, sum of zeros equal to zero. Product of zeros क्या है, product of zeros equal to under root five दे रखा है। अब कोई भी हमारी इक्वेशन होती है किस, किस फॉर्म में लिखी जाती है, x square minus sum of zeros into x plus में product of zeros, product of zeros. ठीक है, वैल्यू पुट करते हैं। यहां पे क्या आएगा, x square minus sum of zeros क्या दे रखा है, जीरो इंटू एक्स। अब जीरो तो भाई गुरु होता है, वैसे भी इंडिया ने दे रखी है, ठीक है, जीरो तो जीरो ही होती है, सबको जीरो बना देती है। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज क्या है, अंडर रूट फाइव। तो हमारे पास क्या आ गया यहाँ पे, एक्स स्क्वायर जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या हो गया, ये जीरो हो गया, और यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस का रूट फाइव। तो इक्वेशन बन गई x square plus root five equal to zero. ये हो गई हमारी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। आ गया समझ में। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट के अंदर हमें क्या दे रखा है भाई, नेक्स्ट कहां गया, नेक्स्ट पेज ऐड नहीं कर रखे क्या। यहां पे क्या दे रखा है, सम ऑफ जीरोज हमें वन दे रखा है और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज वन दे रखा है, याद रखना है। नेक्स्ट पेज ऐड करते हैं। यहां पे हमें क्या दे रखा था, sum of zeros, sum of zeros वो हमारे पास क्या है वन, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज भी क्या है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज वो भी हमारा क्या है वन है। तो हमारी इक्वेशन क्या होगी, x square minus sum of zeros, sum of zeros into x, फिर प्लस में प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, यही तो होती है हमारी स्टैंडर्ड इक्वेशन कोई भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। तो क्या बन गया यहाँ पे x square minus sum of zeros one दे रखा है तो वन मल्टीप्लाई एक्स प्लस में प्रोडक्ट ऑफ जीरो भी वन इक्वल टू जीरो, इसको जीरो के इक्वल रखना जरूर। तो यहाँ पे x square minus x plus one equal to क्या आ गया जीरो। ये हो गई हमारी स्टैंडर्ड इक्वेशन, ठीक है, बिल्कुल इजी थी। अगले वाले क्वेश्चन के देखते हैं भाई क्या है हमारे पास ऑप्शन, माइनस का वन बाय फोर और वन बाय फोर, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहां पे देखो हमारे पास क्या है, कौन सा पार्ट है भाई, ये हमारा है फिफ्थ पार्ट। तो फिफ्थ पार्ट में देखते हैं हमारा सम ऑफ जीरोज, वो हमें दे रखा है माइनस का वन बाय फोर और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज क्या दे रखा है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज वो हमें दे रखा है बच्चों वन बाय फोर। जो फ्रैक्शनल में हमें जीरोज दे रखी हो ना वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, रूट वाले हो फ्रैक्शनल हो वो ज्यादा फोकस से करने हैं आपको। अब यहां पे देखो हमें क्या लिखना है, x square minus sum of zeros क्या है हमारा, माइनस का वन बाय फोर, तो minus one by four into x plus में product of zero one by four equal to zero. तो क्या हो गया हमारे पास यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस माइनस क्या हो गया प्लस का वन बाय फोर एक्स और प्लस में one by four equal to zero. तो एलसीएम लेना पड़ेगा क्योंकि फ्रैक्शनल वैल्यू चल रही है। फोर एलसीएम आ गया, फोर के एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई फोर एक्स स्क्वायर, यहाँ पे फोर से फोर कैंसिल एक्स, फोर से four cancel one equal to zero, और जीरो है इंडिया की गुरु, तो जीरो से किसी की भी गुना करो तो हो जाएगा जीरो। तो यहां पे क्या हो गया, four x square plus x plus one is the required quadratic polynomial. हो गया ना क्वेश्चन हलवा, समझ में आ गया। लास्ट पार्ट देखते हैं क्या दे रखे हैं हमें यहाँ पे, सम ऑफ जीरोज फोर दे रखा है और प्रोडक्ट ऑफ जीरो हमें दे रखा है वन। तो लिख लेते हैं भाई sum of zeros, sum of zeros equal to क्या है फोर, और product of zeros, product of zeros हमारे पास क्या दे रखा है वन। अब इक्वेशन कैसे लिखी जाती है वो जरूर लिखेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस, ये जरूर लिखना है, कहीं आप डायरेक्ट करने लग जाओ फिर मार्क्स कट जाएंगे भाई। मैं इस तरीके से ही क्वेश्चन कराता हूं जैसे आपको एग्जाम में करके आने हैं, शॉर्टकट मेथड नहीं बताऊंगा मैं बिल्कुल भी, टाइम दो मिनट ज्यादा लग जाएंगे, बट आपको पता होना चाहिए कि क्वेश्चन हमें करके कैसे आना है। तो यहां पे क्या आ जाएगा प्लस में product of zeros, product of zeros. मैंने बहुत सारे टीचर देखे हैं जो क्या करते हैं शॉर्टकट मेथड बताते हैं, ये कहते हैं मैंने तो दो मिनट में सोल्व कर दिया भाई क्वेश्चन। भाई चार नंबर का क्वेश्चन है ना, मिन नंबर भी दो ही मिलेंगे उसमें, ठीक है। तो एक प्रॉपर वे होना चाहिए, शॉर्टकट मेथड को फॉलो नहीं करना है, उससे आपके मार्क्स कट जाएंगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि आपको क्वेश्चन कैसे स्टार्ट करना है, किस तरीके से उसमें फॉर्मुलेज रखने हैं, कैसे उसको सोल्व आउट करना है। तो एक प्रॉपर वे से ही जिस चैनल पे समझ में आता हो प्रॉपर वे समझाया जाए वहीं से पढ़े। मैं ये नहीं कह रहा इसी चैनल से पढ़ना है, जिस भी टीचर से समझ में आया आप उससे पढ़ सकते हैं, बट एक प्रॉपर वे से जो टीचर समझाए उसी से करना।
ठीक है, अब यहां पे देखो हमारे पास क्या आ गया, x square minus sum of zeros क्या दे रखा है फोर, फोर इंटू एक्स प्लस में प्रोडक्ट ऑफ जीरो वन दे रखा है तो plus one equal to zero. बस ये तो सिंपल सी इक्वेशन बन गई हमारी। हो गया क्वेश्चन सोल्व आउट, सारे पार्ट क्लियर हो गए होंगे, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सेकंड भी क्लियर हो गया होगा। आई होप कोई भी डाउट नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, आपका अपना चैनल है, ग्रो करो, जल्दी से वन मिलियन पे पहुंचेंगे, हमें भी खुशी होगी, आप सबको भी खुशी होगी कि आप Nexa Classes से जुड़े हुए हैं। Thank you students for watching Nexa Classes video. Next exercise की वीडियो जल्दी ही लेके आऊंगा मैं, कम्युनिटी पे आपको पोस्ट मिल जाएगी जिस दिन लाइव क्लास होगी, मे बी कल हो सकती है या परसों, ठीक है। Thank you students for watching Nexa Classes.